Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल राज टेक्निकल एनालिसिस। आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है HAL, Hindustan Aeronautics Limited. But video video शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, सो डेट मैं आगे आने वाले जितने भी वीडियोस बना रहा हूँ उन सब की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और इससे पहले भी मैंने वीडियोस बनाए हैं H D F C A M C पर, नैम इंडिया पर, भेल पर, एच ए मोटर पर, येस बैंक पर, इंफ्राटेल पर। सो प्लीज़ आप वो वीडियोस भी देखिए। और जैसे मेरी वीडियोस की प्लस पॉइंट है कि मैं यहाँ पे आपको डेट के साथ, प्राइस के साथ शुरू करता हूँ, तो आप खुद देख सकते हैं कि मैंने क्या प्राइस में स्टार्ट किया था, मैंने उस वीडियो पे क्या बताया है और आज वो कौन से प्राइस पे है। तो आज शुरू करते हैं हम HAL पर। आज का डेट दिसंबर 17 2020 और आज की इसकी जो क्लोजिंग है वो eight hundred sixty six rupees thirty पैसे है। अब बात करते हैं 52 वीक लो, 470 रुपीज़ इसका 52 वीक लो है और 1423 रुपीज़ इसका 52 वीक हाई है। अब आप सोचिए मार्च 2021 में इसका क्या टारगेट होगा, दिसंबर 2021 में क्या होगा, दिसंबर 2022 में क्या होगा और दिसंबर 2023 में क्या होगा। मार्च 2021 तक मेरे हिसाब से 1000 रुपीज़ का इसका श्योर शॉर्ट टारगेट है। अब जैसे मैं बता रहा हूँ कि मैं आपको सजेशन दे सकता हूँ, आपके प्रॉफिट एंड लॉस पे मेरा कोई भी योगदान नहीं है। सो प्लीज़ इन्वेस्ट करने से पहले आप ज़रूर इस कंपनी पे रिसर्च कीजिए। मेरा जो टिप्स है, जैसे मैंने यहाँ पे भी दिया है, विजिट कंपनी वेबसाइट। अगर आप HAL के बारे में कंपनी क्या करती है, कब से है, कौन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में है, तो इन सब के लिए प्लीज़ कंपनी की वेबसाइट देखिए। जो इसका प्रोडक्ट लाइन है वो एयरक्राफ्ट है, हेलीकॉप्टर्स है, पावर प्लांट है, एरोस्पेस में है और काफ़ी ज़्यादा है। तो आप अगर इनकी वेबसाइट में जाएंगे तो आपको ये इन्फॉर्मेशन आराम से मिल सकते हैं, सो that आप खुद डिसीज़न ले सकते हैं कि ऐसी कंपनी पे इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर हम HAL की बात करें तो इसने अभी तक 1 ईयर रिटर्न देखेंगे तो इसने 15.82 दिया है, 2 ईयर रिटर्न 10.27% दिया है, जो कि काफ़ी ठीक ठाक है, नॉट बैड. हाँ, अब आप सोचिए ये कंपनी लिस्टिंग हुई थी 2018 में 1174 पे, इसके बाद ये काफ़ी नीचे गई, बट उसके बाद इसने बाउंस बैक भी दिया और ये अभी करंटली 1423 पर भी गया। बट जब कंपनी ने OFS डिक्लेयर कर दिया तो इस कंपनी का प्राइस नीचे आया। अब जैसे आपको टिप्स में हमेशा मैं बताता हूँ कि OFS कोई भी कंपनी का, कोई भी कंपनी का अगर OFS आता है तो हमेशा याद रखें कि उस टाइम पे वो कंपनी का प्राइस आगे जाएगा और उसके बाद वो फिर नीचे आएगा। ये तो 100% है, भले ही आप IRCTC को देखिए या अभी HAL का भी देख लीजिए। ओके, अब हम बात करते हैं OFS क्यों आती है। जब कंपनी के पास कंपनी के कंपनी के पास अराउंड ninety eighty nine point nine five percent का शेयर्स था तो उनको as per rule seventy five percent रखना है। वही कंपनी OFS लागू करती है सो that उनके पास भी सेवेंटी फाइव परसेंट के आपके O F seventy five percent के आपके शेयर्स रुक सके। अब हम बात करते हैं कि इस कंपनी का DIVIDEND जो है अभी रिसेंट ये पंद्रह रुपये दे रहे हैं पर शेयर। अब DIVIDEND क्या है, DIVIDEND का एक्स डेट क्या है, ये अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं या आप शेयर मार्केट में हैं तो वो ज़रूर आपको पता रहेगा। अब इस कंपनी के बारे में अगर मैं बोलूँ तो इस कंपनी की इंट्रिंसिक वैल्यू बहुत अच्छी है। Return on fix deposit rate आप खुद देख सकते हैं पंद्रह परसेंट दस परसेंट इज़ वेरी गुड और DIVIDEND रिटर्न भी काफ़ी अच्छा है। पी रेशियो तो इसका बहुत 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 ज़्यादा अच्छा है। अब रेगुलर प्रॉफिटेबल कंपनी भी है। अब लेकिन मेरा जो सजेशन है इस कंपनी पर, मैं आपको देखिए, आप अगर मेरे को लॉन्ग टर्म बोलेंगे तो मैं आपको बोलूँगा कि भाई आंख बंद करके इन्वेस्ट करो। 99 90% जो शेयर है ना मार्केट में, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में हर एक में पैसा बनेगा। आप सोचो 2004 में कौन शेयर मार्केट किस वैल्यू पे था, 2010 पे कहाँ है, 2015 में कहाँ था और 2020 में कहाँ है। अब आप सोचो 2030 में कहाँ होगा, ऑफकोर्स इससे ज़्यादा ही होगा। ओके, बट जब हम बात करते हैं HAL की, मैं हमेशा इस कंपनी में तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे ही करता हूँ। देखो एक सीक्रेट टिप है, अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो प्लीज़ सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे करो। सपोर्ट पे आए बाय करो, रेजिस्टेंस पे आए सेल करो। ओके, सो that आपको नुकसान नहीं हो। और अगर सपोर्ट में आने के टाइम बाय किया और उससे नीचे आ गया गलती से, तो आप कम लॉस में भी निकल सकते हैं। और उसको लॉस नहीं कहता एक्चुअली, वो एक कैसा एक मार्केटिंग स्ट्रेटजी है। ओके, अब हर शेयर पे आप प्रॉफिट लोगे ऐसा तो पॉसिबल होता नहीं है ना, चाहे कोई भी हो, बड़े से बड़ा एक्सपर्ट भी हो, आप हो, मैं खुद भी हूँ। अगर मैं हर कॉल सही बोलूँ तो बस क्या कहना है। I hope आपको HAL के बारे में सब कुछ समझ में आया हो रहेगा। और अगर फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर मेंशन कीजिए। आपकी कोई भी वीडियोज़ आपको बनाने हो किसी शेयर पे वो भी आप बता सकते हैं। और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए सो that आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहें। Thank you, good night.